जैसा कि आप लोग पहली बार SSC gd में ऐसा देखे होंगे कि जिस फोर्स की वैकेंसी सबसे ज़्यादा होती है उस फोर्स की वैकेंसी एकदम जीरो है। जी हाँ साथियों, CRPF की वैकेंसी, बीएसएफ की वैकेंसी, इन दोनों के पद ssc gd में हमेशा बहुत ज़्यादा रहे हैं। लेकिन इस बार का जो नोटिफिकेशन आया था, आप लोगों ने देखा था कि जो CRPF की वैकेंसी थी वो जीरो थी। जय हिंद भाई लोग। ssc gd का जो 2021 में ये भर्ती प्रक्रिया चल रही है, जिसका रिटन एग्जाम जल्द ही होने वाला है, उसके बाद आपका ssc gd CAPF, central armed police force, ठीक है, पैरामिलिट्री जिसको आप लोग बोलते हैं, जिसको पैरामिलिट्री के नाम से भी जाना जाता है, इसमें आप लोगों का अलग-अलग जिस भी नंबर के हिसाब से, जिस, जिस भी नंबर के हिसाब से जिस फोर्स की कट ऑफ जाएगी, आप जिसके अंदर आ रहे होंगे वहां पे आपको सीधे ज्वाइनिंग दे दी जाती है। अभी यहाँ पे इस भर्ती में सबसे बड़ा जो सवाल निकल के आ रहा है वो सवाल साथियों यही है कि क्या इस बार CRPF की वैकेंसी इंक्रीज नहीं होगी। जैसा कि आप लोग पहली बार ssc gd में ऐसा देखे होंगे कि जिस फोर्स की वैकेंसी सबसे ज्यादा होती है उस फोर्स की वैकेंसी एकदम जीरो है। जी हाँ साथियों, CRPF की वैकेंसी, बीएसएफ की वैकेंसी, इन दोनों के पद ssc gd में हमेशा बहुत ज्यादा रहे हैं। लेकिन इस बार का जो नोटिफिकेशन आया था, आप लोगों ने देखा था कि जो CRPF की वैकेंसी थी वो जीरो थी, मतलब एक भी वैकेंसी नहीं थी। इसी को देखकर आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि हाँ ssc gd की भर्ती बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगा। और साथियों, इसी तरीके के आप लोगों को जानकारी वाली वीडियो देने के लिए आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Target Physical Academy YouTube channel आप लोगों को वर्दी दिलाने के लिए लगातार आप लोगों के लिए प्रयासरत है। ठीक है, आप कहीं से भी हो, किसी भी फोर्स की तैयारी करते हो तो इस चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। निश्चित ही आप लोगों के सफलता तक हम आपका साथ देते रहेंगे और नई-नई जानकारियां आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। तो साथियों, अभी बात करते हैं CRPF की। तो साथियों, एक बात तो आप नोट कर लीजिएगा, या तो जीडी की अलग से वैकेंसी, वैकेंसी CRPF निकालेगा, जीडी की अलग से वैकेंसी CRPF निकालेगा, या फिर ssc gd 2021 की वैकेंसी को कम से कम मान के चलिए 4000 पद आपको बढ़ेंगे सिर्फ CRPF में। इतना तो आप लोग लिख के ले लीजिए। इसमें आप लोग चाहे फेक बोले, चाहे बोले कि कुछ भी बोल लीजिए आप लोग, लेकिन इतना जानिए या तो CRPF की वैकेंसी बढ़ेगी जिसकी वजह से ssc gd की वैकेंसी भी बढ़ेगी, या फिर ssc gd से भर्ती न कराकर CRPF जनरल ड्यूटी के लिए अलग से वैकेंसी निकालेगा। दोनों, दोनों बातें हो सकती है। दोनों में से क्या होती है अभी ये तो देखने वाली बात होगी साथियों। जैसे कोई अपडेट आता है आप लोगों को सूचना दी जाएगी। ठीक है साथियों, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलता हूँ नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।